Hello friends, welcome in my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम जो है एक्सिस मोबाइल ऐप के द्वारा किसी को भी जो है अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है एक्सिस मोबाइल जो ऐप होती है उसके द्वारा किसी को जो है आसानी से अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो अगर आप भी एक्सिस मोबाइल ऐप का यूज कर रहे हो तो इस वीडियो को देख के और आसानी से किसी को भी जो है पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से जो है एक्सिस मोबाइल जो ऐप होती है एक्सिस बैंक की, उसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद उसमें आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद में लॉगिन का जो ऑप्शन है, लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने जो भी इसमें एम पिन सेट कर रखा वो आपको सबसे पहले इसमें जो है सिक्स डिजिट का एम पिन इंटर कर, कर देना है। तो जैसे ही मैं एम पिन इंटर करूँगा, इंटर करते इस तरह के ऐप का जो है इंटरफेस आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। अभी नीचे जो पे का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पे वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं पे वाले ऑप्शन के ऊपर किसी को फंड ट्रांसफर करने के लिए क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही ये सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो इसमें जो सेंड मनी है, सेंड मनी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे मैं सेंड मनी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हो दो ऑप्शन, एक ऑप्शन दिया हुआ है एड पेई का, यानी जिसको भी हमारे को जो पैसे ट्रांसफ़र करने हैं सबसे पहले हमारे को जो है उस उसको जो है यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर एड पेई के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक करना है। जिसको भी पैसे भेजने हैं उसका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड हमारे को सबसे पहले इसमें जो है ऐड कर लेना है। अगर आपने ऑलरेडी ही इसमें ऐड कर रखा है और उसको आपको पैसे इसमें ट्रांसफ़र कर रखे हैं, जैसे नी, नीचे मैंने एक को ऐड कर रखा है तो उसको अगर मेरे को पैसे भेजना है तो उसके ऊपर आपको क्लिक करके और उसको आप पैसे भेज सकते हो। अगर न्यू यूज़र है तो सबसे पहले आपको जो है ऐड कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी इसमें ऐड कर रखा है, मैं ऐड किए हुए कोई जो है पैसे भेजने हैं तो ऐड किए हुए के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही उसका पूरा का पूरा स्टेटमेंट आपको यहाँ पर जो है शो कर देगा, यानी नाम क्या है, बैंक का आईएफएससी कोड क्या है, बैंक का अकाउंट नंबर क्या है, यहाँ पर आपको पूरा का पूरा जो है ऐड किए हुए का आपको शो कर देगा। अभी आप यहाँ पर जो है पूरी की पूरी उसकी डिटेल जो है चेक कर सकते हो और नीचे जो पे का ऑप्शन दिया है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैं पे के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ऊपर ऊपर जो है जितने पैसे आपको उसको ट्रांसफ़र करने हैं उतने रुपए आपको जो है यहाँ पर जो है फिलअप कर देना है। यहाँ पर ये जो है ऑटो फिलअप है, यानी जितने रुपए हमारे को किसी को ट्रांसफ़र करने हैं उतने रुपए यहाँ पर हमारे को फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद में नीचे ऑप्शन दिया हुआ है, आप जो है पैसे आईएमपीएस से भेजना चाहते हो या आरटीजीएस से भेजना चाहते हो या एनईएफटी से भेजना चाहते हो। तो दोस्तों आपको इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि आपको ये ध्यान रखना है कि मैं जो पैसे भेजूँ वो फ्री जो है पैसे किस ऑप्शन से चले जाए। तो इसमें जैसे एनईएफटी, मैंने एनईएफटी जो है पे किया तो एनईएफटी जैसे ही मैं पे करके देखूंगा तो साइड में यहाँ पर शो कर देगा कि एनईएफटी फ्री। अगर आपको आपने गलती से सपोज करो आपने आईएमपीएस सेलेक्ट कर लिया तो वहाँ पर आपको शो कर देगा कि आपके कुछ पैसे जो है ये चार्ज वगैरह ले रहा है कि मतलब फ्री ही पैसे सेंड कर रहा है। तो वो आपको इसमें चेक कर लेना है कि फ्री है मेरा ट्रांजैक्शन या फिर कुछ चार्ज लग रहा है। तो आप अगर गलती से भी I M P S, R T G S समझ में नहीं आता है तो सेलेक्ट करके आप देख सकते हो जितने रुपए। इसके बाद में इसको सबमिट किया, सबमिट करते ही आपका जो एम पिन आपने सेट कर रखा है वो एम पिन जैसे ही डालोगे आपके जो है अमाउंट सेंड हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो है पैसे ट्रांसफ़र आसानी से कर सकते हो। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.